हेलो दोस्तों, बिहार समाचार में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बिहार के तमाम बड़ी खबरें जो आपके लिए जरूरी है उसे देखेंगे। तो फटाफट से आप सभी इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर पूछें। आज की पहली खबर, नीतीश कुमार आज आठवीं बार लेंगे मुख्यमंत्री पद की शपथ, तेजस्वी यादव होंगे डिप्टी सीएम। जी हां, नीतीश कुमार आठवीं बार बिहार की बागडोर संभालने के लिए तैयार है। जेडीयू के नेता नीतीश बुधवार दोपहर दो बजे बिहार के नए मुख्यमंत्री पद के रूप में शपथ लेंगे, जबकि राजद नेता तेजस्वी यादव बिहार के उप मुख्यमंत्री होंगे। सूत्र बता रहे हैं कि बुधवार को सिर्फ नीतीश और तेजस्वी ही शपथ लेंगे, कैबिनेट विस्तार बाद में किया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार नीतीश कुमार आज दोपहर दो बजे राजभवन में आठवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद के रूप में शपथ लेंगे, जबकि राजद नेता तेजस्वी यादव बिहार के डिप्टी सीएम की शपथ लेंगे। हालांकि पहले शपथ ग्रहण का समय चार बजे था, लेकिन अब दो बजे किया गया है। अगली बड़ी खबर, आरजेडी ने बीजेपी से लिया बदला। 2017 में जैसे भाजपा से सत्ता छीनी, वैसे ही 2022 में राजद ने सरकार झटकी। जय राजनीति में कभी भी कुछ भी हो सकता है, जिससे सौ जन्म में भी नहीं मिलने की कसम खाई हो उसके साथ ही हाथ मिला लिया जाता है। यह कहावत आज फिर बिहार में साबित हुई। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने फिर पलटी मार दी है। इस बार उन्होंने बीजेपी का साथ छोड़ दिया है और आरजेडी से हाथ मिला लिया है। आज से पाँच साल पहले उन्होंने आरजेडी से हाथ छुड़वा लिया था और बीजेपी का दामन थाम लिया था। हालांकि 2015 विधानसभा चुनाव में जनता ने जनादेश महागठबंधन के पक्ष में दिया था, लेकिन तेजस्वी यादव पर करप्शन के आरोप लगने के बाद नीतीश कुमार ने सरकार से इस्तीफा देकर बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बना ली थी। इस दौरान तेजस्वी यादव ने कहा था कि नीतीश कुमार ने जनाधार की हत्या की है, वैसा ही कुछ अब बीजेपी नीतीश कुमार के लिए कर रही है। इसके साथ ही तेजस्वी यादव भी बीजेपी से हिसाब किताब चुकता करने का मौका मिल गया है। जिस तरह बीजेपी ने 2017 में उनसे सत्ता छीनी थी, तेजस्वी ने 2022 में उसका बदला बीजेपी से लिया है। बिहार में आज से चाचा भतीजा की सरकार बन रही है। तो वहीं बिहार पहुंचकर गिरिराज सिंह बोले, नीतीश तोड़ने वालों के माहिर जिंदगी में प्रधानमंत्री नहीं बन पाएंगे। जी हां, एनडीए गठबंधन से अलग हुआ महागठबंधन के साथ मिलकर सरकार बनाने को लेकर बीजेपी नीतीश कुमार पर लगातार हमलावर है। मंगलवार पटना में बीजेपी कोर ग्रुप की अहम बैठक हुई। बैठक से बाहर निकलने के बाद पत्रकारों से बात करते हुए गिरिराज सिंह नीतीश कुमार पर जमकर बरसे। गिरिराज सिंह ने कहा, नीतीश कुमार अपनी नाकामी दूसरों पर थोप रहे हैं। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार की महत्वाकांक्षा जाग रही है, बिहार की जनता उन्हें सबक सिखाएगी। गिरिराज सिंह यही नहीं रुके, उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार उनके साथ जा रहे हैं जो बिहार को तोड़ने का काम कर रहे हैं। इस दौरान पत्रकारों ने गिरिराज सिंह से नीतीश कुमार के प्रधानमंत्री बनने को लेकर सवाल पूछा, जिस पर उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार कभी जीवन में प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे।
अगली बड़ी खबर, महागठबंधन सरकार का दावा पेश कर बोले नीतीश, हम कोई गड़बड़, कोई भ्रष्टाचार बर्दाश्त नहीं करते हैं। जी हाँ, बिहार में बीजेपी और जेडीयू का गठबंधन टूट गया है। नीतीश कुमार ने मंगलवार को राज्यपाल फागू चौहान को अपना इस्तीफा सौंप दिया। राज्यपाल को इस्तीफा सौंपने के बाद नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने संयुक्त रूप से मीडिया से बात की। नीतीश कुमार ने कहा कि मैं कोई भी गड़बड़ और भ्रष्टाचार बर्दाश्त नहीं करता हूं। हम लोग सात दल और एक निर्दलीय मिलकर सरकार बना रहे हैं। सभी मिलकर काम करेंगे और पूरे बिहार को आगे बढ़ाएंगे, बिहार की सेवा करते रहेंगे। राज्यपाल को एक विधायकों के समर्थन की चिट्ठी हम लोगों ने सौंप दी है। वहीं तेजस्वी यादव ने कहा कि हम सबकी राय थे कि राज्य में नया गठबंधन बने, हम एक हो और मिलकर काम करें। नीतीश कुमार का यह कार्य बिहार और राष्ट्र हित में है। महागठबंधन सरकार बनने के बाद तेजस्वी यादव बोले, बीजेपी का काम है जो डरता है उसे डराओ, जो बिकता है उसे खरीदो। जी हाँ, नीतीश कुमार के इस्तीफे के बाद देर शाम नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया। इस दौरान तेजस्वी यादव बीजेपी पर जोरदार हमला बोलते हुए कहा कि इतिहास हमें बताता है कि भाजपा उन दलों को नष्ट कर देती है जिनके साथ वह गठबंधन करती है। हमने पंजाब और महाराष्ट्र में ऐसे होते देखा है। तेजस्वी यादव ने कहा कि हिंदी भाषी क्षेत्र में भाजपा को कोई गठबंधन सहयोगी नहीं है। इस दौरान नीतीश कुमार की तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि नीतीश देश के सबसे अनुभवी मुख्यमंत्री है, जिन्होंने एक साहसिक कदम उठाया है। इसी दौरान तेजस्वी यादव ने कहा कि पिछले दिनों बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा था कि वो क्षेत्रीय दलों को समाप्त कर देंगे, बीजेपी सिर्फ लोगों को डराना और खरीदना जानती है। उन्होंने आगे कहा कि हमारा एक ही मकसद है कि बीजेपी को बिहार में अपने एजेंडे को लागू न करने दिया जाए। तेजस्वी यादव ने कहा कि आडवाणी जी के रथ को लालू जी ने कैसे रोका था, यह तो हम सब जानते ही है। हम किसी भी कीमत पर पीछे नहीं हटेंगे। इस दौरान मीडिया को संबोधित करते हुए नीतीश कुमार ने कहा कि हमें सात पार्टियों और एक निर्दलीय विधायकों का समर्थन प्राप्त है। समर्थन पत्र पर हम सभी ने हस्ताक्षर किए हैं। बड़ी खबर है, नीतीश कुमार की महागठबंधन सरकार को बिना शर्त समर्थन देगी जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तान आवामी मोर्चा। जी हां, हिंदुस्तान आवामी मोर्चा ने नीतीश कुमार के नेतृत्व में बनने जा रही महागठबंधन सरकार को समर्थन देने का ऐलान किया है। पार्टी ने अपने बयान में कहा कि विधायक दल की बैठक में यह फैसला हुआ कि पार्टी नीतीश कुमार को बिना शर्त समर्थन देगी। जीतन राम मांझी की पार्टी हम के बिहार में चार विधायक है। इस बीच खबर है कि नीतीश कुमार तेजस्वी यादव के समर्थन में 160 विधायकों के समर्थन से आज सरकार बनाएंगे। बड़ी खबर, युवाओं ने कहा तेजस्वी से हमें रोजगार की उम्मीद। लालू प्रसाद और तेजस्वी की तस्वीर लेकर सीएम हाउस पहुंचे युवा, कहा विकास की पूरी आस। जी हाँ, बिहार में जदयू और राजद के गठबंधन वाली सरकार का ऐलान हो चुका है। नीतीश कुमार के इस फैसले से कई राजनीतिक दल हैरान है, तो वहीं उनके प्रशंसक की खुशी का ठिकाना नहीं है। राजद के कई युवा समर्थक लालू यादव और तेजस्वी यादव की तस्वीर लिए उनके समर्थन में दिखे। समर्थकों का कहना है कि लालू यादव जब भी आए थे तभी उन्होंने कहा था कि बिहार में बदलाव होगा। आज यह बदलाव हो चुका है। उन्हें आगामी सरकार से विकास की पूरी उम्मीद है। काफी समय से पिछड़े हुए बिहार को केवल जदयू और राजद की सरकार ही वापस ट्रैक पर ला सकती है। साथ ही समर्थकों ने कहा कि बेरोजगारी ने जैसे बिहार को घेरे लिया था, लेकिन अब हम आने वाले सरकार से यही अपील करते हैं कि युवाओं को रोजगार मिले, महंगाई कम हो और बिहार प्रगतिशील हो। वहीं सुशील मोदी का नीतीश पर बड़ा हमला, कहा झूठ बोल रहे नीतीश कुमार, गठबंधन तोड़ने का खोज रहे थे बहाना। नीतीश कुमार बुधवार को आठवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। राज्यपाल ने शपथ ग्रहण के लिए दोपहर दो बजे का समय दिया है। महागठबंधन के साथ जाने के बाद नीतीश कुमार ने बीजेपी पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। नीतीश के आरोप पर बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और बीजेपी सांसद सुशील मोदी ने बड़ा हमला बोल दिया है। सुशील मोदी ने कहा कि नीतीश कुमार सफेद झूठ बोलते हैं और गठबंधन तोड़ने का बहाना खोज रहे थे। दरअसल पिछले दिनों आरसीपी प्रकरण को लेकर जेडीयू ने बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाए थे। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने कहा था कि बीजेपी ने नीतीश कुमार की सहमति के बिना आरसीपी सिंह को मंत्री बनाया था। इसके साथ ही जेडीयू ने यह भी आरोप लगाया था कि बीजेपी जेडीयू को तोड़ने की कोशिश कर रही है। नीतीश कुमार ने भी ललन सिंह के इस आरोप का समर्थन किया था। इस पर सुशील मोदी ने ट्वीट कर जेडीयू और नीतीश कुमार पर हमला बोला है। सुशील मोदी ने लिखा कि यह सरासर सफेद झूठ है कि बीजेपी ने बिना नीतीश कुमार की सहमति के आरसीपी सिंह को मंत्री बनाया था। यह भी झूठ है कि बीजेपी जेडीयू को तोड़ना चाहती है, तोड़ने का बहाना खोज रहे थे। भाजपा चौबीस में प्रचंड बहुमत से आएगी। बड़ी खबर, राहुल गांधी ने नीतीश कुमार से की बात, महागठबंधन का नेता चुने जाने पर दी बधाई। जी हां, बिहार में सरकार बनाने का दावा पेश करने के बाद कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने नीतीश कुमार से फोन पर बात की। राहुल गांधी ने नीतीश कुमार को महागठबंधन का नेता चुने जाने पर बधाई दी और बिहार में नई सरकार के गठन के लिए शुभकामनाएं दी। बता दें कि नीतीश कुमार ने एक सौ चौसठ विधायकों के समर्थन की चिट्ठी राज्यपाल को सौंप दी है। बिहार में कांग्रेस के सभी उन्नीस विधायकों ने नीतीश कुमार को अपना समर्थन दिया है। जेडीयू के पैंतालीस, आरजेडी के उन्यासी, कांग्रेस को उन्नीस, हम के चार, लेफ्ट के सोलह और एक निर्दलीय विधायकों ने सरकार को समर्थन दिया है। सरकार बनाने का दावा पेश करने के बाद राहुल गांधी ने फोन पर नीतीश कुमार को बधाई दी है। बड़ी खबर, ना रोका ना मनाया, एग्जिट प्लान जानते हुए भी बीजेपी ने क्यों नहीं की नीतीश कुमार से बात। जी हां, नीतीश कुमार बिहार में एनडीए को छोड़ महागठबंधन के साथ सरकार बनाने जा रहे हैं। भाजपा उनके इस कदम को धोखेबाजी के रूप में देख रही है। साथ ही यह भी कहा जा रहा है कि उनकी बार बार साथी बदलने की आदत के चलते वह अपनी विश्वसनीयता को खो भी चुके हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, भाजपा को नीतीश के हर कदम की जानकारी थी।
उसे पता था कि नीतीश साथ छोड़कर चले जाने वाले हैं। इसके बावजूद भाजपा की तरफ से ना तो उन्हें रोकने की कोशिश हुई, ना ही मनाने का जतन किया गया। हालांकि कल नीतीश के इस्तीफे के बाद बिहार से लेकर दिल्ली तक के नेता हमलावर है, लेकिन नीतीश के गठबंधन छोड़ने की खबर सामने आने के बाद भी भाजपा नेताओं ने चुप्पी साध रखी थी। इसी बीच बताया गया था कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह समेत कुछ अन्य भाजपा नेताओं ने उनसे बात की थी, लेकिन वह उनका मन नहीं बदल सके। एनडीटीवी के मुताबिक केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा था कि भाजपा गठबंधन धर्म निभा रही है। उन्होंने कहा कि भाजपा के पास तिरसठ और जेडीयू के पास छत्तीस सीटें थी, इसके बावजूद उन्हें सीएम बनाया गया, फिर भी वह नया साथी तलाश रहे हैं। हालांकि सरकार बनने के बाद से ही बिहार में भाजपा हमेशा बड़े भाई की भूमिका में रहा है। इस बात से नीतीश कुमार के मन में लगातार चिढ़ बनाए रखी थी। बता दें कि इसके बाद नीतीश के मन में यह डर समा गया था कि भाजपा बिहार में महाराष्ट्र जैसा कुछ कर सकती है। सूत्रों के मुताबिक उन्हें इस बात का डर था कि भाजपा जेडीयू को तोड़कर नया मुख्यमंत्री बनाएगी, जिससे यह कंट्रोल भी कर सके। बड़ी खबर, पूरे बिहार में बारिश का अलर्ट। पटना समेत 19 जिलों में तेज हवा के साथ बारिश, तो बाकी में बारिश और बिजली गिरने की संभावना। जी हां, बिहार में मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के लिए भोजपुर, जहानाबाद सहित 19 जिलों में बारिश के साथ वज्रपात का अलर्ट जारी किया है। साथ ही पटना, मुजफ्फरपुर सहित बाकी 19 जिलों में हल्की बूंदाबांदी की संभावना जताई है। इस दौरान पूरे प्रदेश में उमस भरी गर्मी भी बनी रहेगी। मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटे में राजधानी पटना समेत प्रदेश के 19 जिलों के कुछ भागों में 40 किलोमीटर घंटे की रफ्तार से हवा चलेगी। हवा के साथ मेघ गर्जन और हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश होगी। बंगाल के खाड़ी में कम दबाव बनने से ऐसी स्थिति हुई है। बता दें कि बिहार में फिलहाल अगले 48 घंटे तक हल्की बारिश की स्थिति बने रहने की संभावना बनी रहेगी। प्रदेश में मानसून अभी कमजोर पड़ गया है, इस वजह से मूसलाधार बारिश की स्थिति नहीं बन रही है। मध्यम दर्जे से कम वर्षा वाले जिलों में पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, वैशाली, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, शिवहर, मधुबनी, दरभंगा, समस्तीपुर, सुपौल, सहरसा, अररिया, मधेपुरा, पूर्णिया, कटिहार और किशनगंज है। बड़ी खबर, पटना यूनिवर्सिटी में फिर से शुरू हो गई इंटर की पढ़ाई, एकेडमिक काउंसलिंग से मिली मंजूरी। जी हां, पटना विश्वविद्यालय में फिर से इंटर की पढ़ाई शुरू करने पर एकेडमिक काउंसिल ने अपनी सशर्त सहमति दे दी है। साथ ही सीबीसीएस सिस्टम को भी पटना विश्वविद्यालय में लागू करने की राज्य सरकार और कुलाधिपति की स्वीकृति मिल गई है। इसके साथ ही विश्वविद्यालय के एकेडमिक काउंसलिंग हॉल में कुलपति प्रोफेसर गिरीश कुमार चौधरी की अध्यक्षता में संपन्न विश्वविद्यालय के एकेडमिक काउंसलिंग की बैठक में पीएचडी की थीसिस के मूल्यांकन के संदर्भ में भी महत्वपूर्ण निर्देश दिए गए हैं। बड़ी खबर, आरआरबी ग्रुप डी एग्जाम के लिए एग्जाम सिटी डिटेल्स जारी, एडमिट कार्ड 13 अगस्त से मिलेंगे। जी हां, आरआरसी वेबसाइट पर 13 अगस्त 2022 से रेलवे भर्ती बोर्ड ग्रुप डी परीक्षा के एडमिट कार्ड जारी होंगे। आरआरबी ग्रुप डी परीक्षा के लिए एग्जाम सिटी डिटेल्स 9 अगस्त 2022 की सुबह 10 बजे से रेलवे की विभिन्न वेबसाइट पर जारी हो गई है। 17 अगस्त 2022 से शुरू होने वाले रेलवे ग्रुप डी की कंप्यूटर आधारित परीक्षा के अभ्यर्थी अपने जोन के आरआरबी वेबसाइट से एग्जाम सिटी डिटेल्स और एडमिट कार्ड ले सकते हैं। बता दें कि ग्रुप डी परीक्षा का आयोजन 17 अगस्त से 25 अगस्त 2022 तक किया जाएगा।
और अंत की बड़ी खबर, दसवीं और आईटीआई पास छात्रों के लिए अच्छा मौका, भारतीय तिब्बत सीमा बल में कांस्टेबल के पदों पर निकली वैकेंसी। जी हाँ, भारतीय तिब्बत सीमा बल में कांस्टेबल के पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार आईटीबीपी के आधिकारिक website requirement dot I T B P police dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की प्रक्रिया 19 अगस्त 2022 से ऑनलाइन के द्वारा शुरू कर दी जाएगी। वहीं आवेदन करने की अंतिम तिथि 17 सितंबर 2022 निर्धारित की गई है। उम्मीदवारों को इन भर्ती पर आवेदन करने के लिए किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं या समकक्ष परीक्षा पास होना चाहिए। साथ ही संबंधित ट्रेड में आईटीआई की डिग्री भी होनी चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।